जीवन में भए किसने नहीं देखा? मृत्यू का भए, अपनों के चले जाने का भए, और सफलता का भए, हिंसा का भए. हम जानते हैं कि इस भए या डर के कारण हमारी मती मारी जाती है, बुध्धी चक्रा जाती है. हम उचित निर्णय नहीं कर पाते हैं, और अंत में जिस बात का डर होता है, हम स्वयम उसे सच कर देते हैं, हम जीवन भर भए या डर से लड़ते रहते हैं, किन्तु भए से छूटने का कोई उपाय नहीं मिलता. किन्तु क्या हमने डर के विशे में विचार किया है? डर वास्तव में क्या है? जिस बात का हमें डर होता है क्या वास्तव में वही डर का कारण होता है? या डर हमारे मन का भावात रहे जिसका वास्तविक्ता के साथ कोई संबंध नहीं डर सदा ही भविश्य से लगता है भविश्य में कुछ अनुचित या अघटत ना हो जाए जीवन का स्वरूप कहीं बिगड़ ना जाए यही होता है न डर और भविश्य तो सदा ही अन्जान रहता है इसलिए हम कभी वास्तव में डर से छूट ही नहीं पाते कभी निर्भय हो ही नहीं पाते भविश्य हमारे अज्ञान का परिणाम है क्या ये सच नहीं? गहराई से विचार करने पर हम तुरंथ ही जान पाएंगे कि हम जिस अघटित या अनुचित की चिंता में रहते हैं वैसा हमेशा तो होता ही नहीं भविश्य का क्रम तो हमारे डर से अन्जान अपने मार्ग पर चलता रहता है भविश्य के कारण भविश्य नहीं बदलता केवल हमारा मन रोग से भर जाता है किन्तु हमारा मन यदी स्वस्त रहे रिदे यदी स्थिर रह पाए तो हम संकट को पराजित कर सकते हैं और जीने का सुख प्राप्त कर सकते हैं